15 अगस्त उन्नीस को हमारा देश आज़ाद हुआ और इस आज़ादी को पाने के लिए ना जाने कितने वीर सपूतों ने अपना बलिदान दिया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए अशोक महतो के भतीजा व पूर्व विधायक प्रदीप महतो जी हैं। आइए हम इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले सर आपका स्वागत है।
चलिए सबसे आपको भी बहुत बहुत स्वागत, आपको भी।
जी।
आज देश का अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस समारोह देश में पूरे धूमधाम से मनाया गया।
जी। जी।
हर घर तिरंगा फहलाया फहराया गया। अब बहुत धूमधाम से लोग आज़ादी का जश्न मनाए। इस अवसर पर मैं सबसे पहले पूरे देशवासियों को मैं अपने दिल से, अपनी ओर से, अपने ग्रुप टीम की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बधाई करता हूँ।
जी।
और आने वाला समय उजाला वाला हो। और आज तो देश की आज़ादी, एकता, अखंडता अक्षुण्ण रहे, इसके लिए शपथ भी लेने का दिन था। आज हम लोग इक्कीसवीं सदी में जी रहे हैं। हम लोग इंडिया की बात करते हैं, बिहार की बात करते हैं, तो कई देशों से आज भी हम लोग बहुत पिछड़े हैं, बहुत पीछे हैं, जो कि आज तरह तरह की सरकारें आ रही हैं इंडिया में। लग रहा है कि अब विकास होगा, अब विकास होगा, लेकिन जो होना चाहिए नहीं हो पा रहा है। अभी देखिए स्थिति, अभी बरसात का मौसम है, धान का फसल इधर का मुख्य फसल है। लेयर ज़मीन का जो है इतना काफ़ी दोहन हो गया पानी का कि लेयर बहुत काफ़ी चला गया। और पानी पीने के लिए बिजली अगर जो कट गया, नल जल बंद हो गया, तो एक चापाकल कहीं काम करता नहीं है।
सर आप भी जो है दो बार विधान जो है सभा का चुनाव जीत चुके हैं, तो आखिर विकास जो है कम हो रहा है, इसका वजह क्या समझते हैं सर आप?
देखिए इसका वजह क्या है कि सेंट्रल और स्टेट दोनों का अपना पॉलिटिक्स चलता है और जो मूल जगह पर पहुंचना चाहिए पैसा वहां पहुंच पा नहीं रहा है।
जी। जी जी।
अभी देखिए इस देश में ऐसा स्थिति हो गया है, एक वेनेजुएला वेनेजुएला एक देश है, उस देश में एक समय ऐसा आया कि लोग काम करना नहीं चाहे, कारण कि बहुत काफ़ी लोगों को रुपया मिलते गया, बैठले बैठले रुपया मिलते चला गया। और वही स्थिति इंडिया में भी होने वाला है। अभी सोचिए कि हर लोगों को पाँच किलो अनाज फ्री में बैठा करके दे रहा है। अरे भाई, उसको सिखाओ, उसके बच्चों को स्किल्ड करो, उसके बच्चों को काम करने के लिए सिखाओ, उसको उसका पैसा नहीं लो।
हर जगह जगह पर खोल रहा है सेंटर, स्किल डेवलपमेंट का सेंटर। पूरे देश में बोलने का किसी लोगों को ताकत नहीं है कि स्किल डेवलपमेंट में रुपया का बारह न्यारा हो रहा है।
सर, हमारा देश जो है आज़ाद है और आज़ादी का मतलब होता है स्वतंत्रता। यदि सचमुच में हम आज़ाद हैं तो अपनी जो है समस्या को हम खुलकर जो है किसी के सामने व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन लोग यदि आज़ाद हैं तो सर बोल क्यों नहीं पाते हैं?
ओहो, देखिए बात क्या है, देश में तानाशाही बढ़ा है। लोगों को लगा था कि नरेंद्र मोदी की सरकार आएगी इंडिया में तो बहुत सारा काम होगा, बहुत सारा विकास होगा। मोदी मोदी का नारा जयकारा हर जगह लग रहा था। ठीक है, अभी भी मोदी जी की सरकार है, लेकिन देख रहे हैं कि कितना छोटा छोटा दल को मिलाकर के सरकार चल रही है। बात है कि BJP की गलत नीति क्या हुआ कि कहाँ BJP संघ से शुरू हुआ। आज़ादी के समय में अंग्रेजों का दलाल के रूप में BJP के लोग काम किए, संघ संचालक जो लोग जो है काम किया। और आज देखिए स्थिति कि हर जिला में BJP का अपना कार्यालय चकाचक बन गया। चकाचक कार्यालय हर जिला में, पूरे देश में BJP का चकाचक कार्यालय बन गया। तो बताइए कि जहां कॉलेज का निर्माण होना चाहिए, स्कूल का निर्माण होना चाहिए, खेत के किसान का विकास होना चाहिए, उस सब पर तो काम हो नहीं रहा है। और अपने जेब भरने में लगे हुए हैं। अंबानी, अडानी का जेब भर रहा है, रुपया लेकर के लोग भाग रहा है, विदेश भाग रहा है। अभी जोड़ आप लीजिए कि इस देश में आज़ादी का आज अठहत्तरवां सालगिरह मनाया जा रहा है। बहुत धूमधाम है, बहुत अच्छा है, लेकिन पॉलिटिकल रूप से मान के चलिए तो आज भी इंडिया बहुत पीछे है, बहुत काफ़ी पीछे है। इतना पीछे नहीं होना चाहिए। कारण इसका नीति निर्धारक जो लोग हैं अपने फेरा में लगे हुए हैं। ठीक है, लोग कहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, उन्होंने अपना कुछ नहीं किया, लेकिन पता कि ये नीरव मोदी कौन है, अंबानी से उनका क्या संबंध है, अडानी से उनका क्या संबंध है, कहाँ से रुपया लोग आ रहा है। कोई डर से बोल नहीं रहा है, इसलिए डर से नहीं बोल रहा है कि अगर जो कोई बोल दिया एक बोली तो उस पर ईडी बैठ जाएगा, सीबीआई का जांच बैठ जाएगा, तो लोग बोल नहीं रहा है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि देखिए, हम बचपन में थे तो एक उस समय एक गाना के बोल से हिसाब से चर्चा चलता था उस समय कि जब जब जुर्म भइल जनता पर योद्धा के अवतार भइल, और क्रांति के मैदान में हरदम जुल्मी के ही हार भइल। तो आज BJP के द्वारा जुर्म ढाया जा रहा है पूरे देश में, तब तो उसको मटियामेट तो होना ही है। और नरेंद्र मोदी जी जितना सीना फैला कहते थे छप्पन इंच का सीना, अभी बतावें तो छप्पन इंच का सीना है। नीतीश जी हट जाएंगे, कहानी खत्म है।
हम लोग सर बचपन में एक जो है पढ़ाई पढ़ते थे, किताब में जो है देखने को मिलता था कि अंग्रेज़ जो है भारत को 200 साल तक जो है लूटा है।
ओहो, देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी पहले आई, इसी पर तो हम आ रहे थे, आपने पूछ भी दिया।
जी। जी। जी।
ईस्ट इंडिया कंपनी जब आई यहाँ, तो क्या सामान बेचने के लिए यहाँ आई कि सामान बेचेंगे, सामान यहाँ उत्पादन करेंगे, यहाँ के लोगों को रोज़गार देंगे।
जी। जी।
लेकिन इसी मार्फत अपना सुरक्षा के लिए हथियार मंगाते गया बाहर से।
हम्म।
यहाँ हथियार का निर्माण भी करने लगा और छोटा छोटा कस्बा में जमींदार लोग था, उन लोग को धीरे धीरे कब्जा करते चला गया। और जब कब देश कब्जा हो गया अंग्रेज का, तो याद कीजिए कि अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह हुआ था। क्या विद्रोह हुआ था कि जो सिपाही फौज लोग हैं, तो फौज लोग का जो कारतूस निकालने का जो थैली होता था, उस थैली को दांत से खींचा जाता था। तो अंग्रेज लोग क्या किए कि उसमें सुअर का चर्बी और गाय का चर्बी दोनों को मिक्स करके वहाँ पर लगाता था। कारण कि इसको ये मुंह में लेगा तो वो ईसाई हो जाएगा, कारण कि हिंदू सुअर खाता है, मुस्लिम जो है गौ का मांस खाते हैं। तो अब दोनों चीज खा करके ईसाई बन जाएगा, सिपाही विद्रोह हो गया। तो जुड़िए अठारह सौ सत्तावन। जालियांवाला बाग का घटना कब हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस में।
देश को सर कौन ज़्यादा लूटे, या आज के नेता लूट रहे हैं या फिर पहले के ज़माने के जो अंग्रेज थे वो लूटे हैं?
ये अंग्रेज का बात मत लाइए यहाँ पर।
जी।
अंग्रेज के बीच में तो यहाँ पर तानाशाही था। जालियांवाला बाग तो तब बोल रहे हैं ना कि जालियांवाला बाग में क्या था कि सीधे बैठा मार दिया,
जी। जी।
अपना बात संगोष्ठी में लोग रख रहे थे और उसको सीधे दिया गया अमृतसर में जालियांवाला बाग में।
हम्म।
ये क्या, तो उस समय तो परतंत्र देश था ही, लेकिन उस समय भी याद कीजिए कि अंग्रेज लूट रहा था देश को, तो BJP के लोग जो आज हैं वही लोग आगे बढ़ रहे थे और हर जगह मुखबिर करके लोगों को पकड़ा रहे थे और देश को गुलाम बनाना वो चाह रहे थे।
यदि सर अंग्रेज़ सचमुच में भारत को लूट रहे थे तो अंग्रेज़ जो है जो भी कार्य किए हैं, चाहे वो पुल हो, चाहे वो अन्य प्रकार की जो है जो भी धरातल पर वो जो है काम करके गए हैं, अभी तक जो है ठोस जो है मिलते हैं। लेकिन आजकल के जो नेता अपने कार्य को जो है धरातल पर उतारते हैं तो उसका कोई गारंटी नहीं है कि कब तक वो चलेगा।
देखिए, अंग्रेज का बना बनाया आज की सरकार इस्तेमाल जो कर रही है, तो उस समय के हिसाब से, उस समय के इंजीनियरिंग के हिसाब से बना था।
जी। हम्म।
आज के समय में बड़े बड़े सुरंग पहाड़ में खोदे जा रहे हैं, बहुत बड़ा बड़ा पुल बन रहा है, ओवर ब्रिज बन रहा है, four lane, six lane, eight lane सड़क बन रहा है।
हम्म। जी। जी। जी।
तो ये सब तो अंग्रेज़ के समय में नहीं था ना।
सर कोलकाता का एक हावड़ा ब्रिज है, वो भी जो है अंग्रेज़ के द्वारा ही बनाया गया है, अब तक जो है एकदम ठोस है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देख सकते हैं जहाँ भी ये कभी गुजरात में पुल गिर रहा है, कभी जो है दिल्ली में एयरपोर्ट गिर रहा है, कभी बिहार में पुल गिर रहा है।
देखिए, जहाँ लूट मचेगा, जहाँ पर इंजीनियर पैसा लेगा, तो वहाँ तो खराब बनना ही है।
जी। जी।
अंग्रेज़ के समय में भी ऐसा नहीं कहते हैं कि उस समय भ्रष्टाचार नहीं था, घूस नहीं था, लेकिन उस समय कुछ कम चलता होगा और अभी ज़्यादा पैकेट में आ रहा है।
जी।
सबसे पहले तो अभी बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट जो होता है तो उसमें डाक हो जाता है कि पार्टी को कितना रुपया जाएगा, और डाक जब वही ठेकेदार सेलेक्ट हो जाता है, फलाने ठेकेदार को लेना ही है, कारण कि इतना बैलेंस उसी के पास है, इतना रिटर्न उसी के पास है, इतना सेटलमेंट उसी के पास है, तो वही लेगा और उससे सेटिंग हो जाता है, ऊपरी ऊपर पैसा पार्टी को उसमें चला जाता है।
जी।
तो काम पार्टी को उसमें जाने का मतलब जब पार्टी को उसमें जब चला गया पैसा तो फिर काम तो कमजोर ही होगा ना।
जी, यानी भ्रष्टाचार जो है ये शुरू से हो रहा है और आगे भी होते रहेगा।
भ्रष्टाचार तो अभी चरम पर है, डर से कोई बोल नहीं रहा है।
चरम पर है। इधर से यानी आज़ादी का मतलब होता है जो मन में रहे खुलकर जो है सामने प्रकट लें, लेकिन नेता जो है कहीं ना कहीं हमारे देशवासी को अभी भी गुलाम बनाए हुए हैं।
अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली, अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली।
जी।
आज यहाँ का जो अंग्रेज़ हैं, जो तानाशाह हैं, वो लोग गद्दी पर बैठे हुए हैं और वहाँ से जो है कि तानाशाही आज हर जगह फैला रहे हैं।
जी।
इसकी हर जगह तो अब निंदा हो रही है, इसका विरोध भी हो रहा है, खुल करके विरोध हो रहा है।
देश को आज़ादी दिलाने में हमारे कई वीर सपूत जो है अपना बलिदान दिए हैं सर, उनके लिए क्या कहेंगे?
देखिए, जो शहीद हो गए हैं,
जी।
अपना उनका कुछ बचा नहीं, देश ही उनके लिए सब चीज़ था।
जी। जी।
हमको याद आता है कि सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था कि तुम हमें खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। वे आज़ाद हिंद हिंद फौज का स्थापना कर दिए, इंग्लैंड की सरकार से यहाँ युद्ध करने के लिए तैयार हो गए। तो ये तो उस समय भी लोग मुखबिर लगे, उनको मार दिया गया। तो बात है कि जो देश के लिए लड़ा है, तो जो देश में इस मुल्क में है वह तो उनका नाम लेगा ही लेगा।
जी।
अभी बगल में देखिए बांग्लादेश है, जो कि भारत का ही पड़ोसी देश है, भारत का ही बटा हुआ हिस्सा है। वहाँ कितना तानाशाही बढ़ा हुआ है, बहुत काफ़ी तानाशाही बढ़ा हुआ है कि प्रधानमंत्री को देश छोड़ करके भागना पड़ा। अभी इंडिया में ही दिल्ली में शरण लिए हुए हैं। तो अपना अपना व्यवस्था हर जगह का है, लेकिन मैं भारत देश का हूँ तो हम चाहेंगे कि भारत देश का तरक्की हो और यहाँ इंसानियत रहे, इंसान इंसान रहे और यहाँ का विकास हो, बच्चे पढ़ें, बड़े बड़े काम करें यहाँ के बच्चे।